देवास जिले के खाते गाउं में बर्चा रोड पर एक महिला का शव मिला जिसके हाथ पर चंदा भाई लिखा हुआ था घटना इस तल पर शव के पास से ही शराब सहित कुछ खाने की चीजे भी पड़ी हुई मिली थी साथी महिला के शव के पास खून से सना बड़ा सा पत्थर भी मिला घटना की जानकारी लगते ही पुलिस मोके पर पहुँची और पंच नमा बना कर शव को अस्पताल पहुचाया पुलिस ने हाथ पर लिखा चंदा भाई के नाम के आधार पर खाते गाउं नगर में चानबीन की तो जानकारी मिली कि चंदा भाई पति शंक प्रजापत उम्र 40 वर्ष निवासी ग्राम जामली हर्दा का है जो कि पिछले एक माह से खाते गाउं में किराय के मकान में रह रही थी म्रतक की बेटी ने पुलिस को बताया कि शाम 7.7 बजे के आज-पास आखरी बार माह से फोन पर बात की थी उसके बास से उनसे कोई समपरक नहीं हुआ है खाते गाउं से साधिक खान की रिपोर्ट